वंदना अभी मन्यू को हवेली से बाहर जाते उपे देख कर मन में सोचने लग जाती है। अब दर्वाजे को देख कर ऐसा लगी नहीं रहा था कि किसी ने दर्वाजे को वापस से खोला भी था। अज भी सिगरेट पीने गया हो। वैसे भी बहुत दिनों से तो बिस्तर पर ही था ना अब उसकी तलब बढ़ गई होगी। इसलिए तनी रात को बाहर गया होगा। रजनी और कच्छुआ एक साथ बैठे हुए थे। उन तीनों को देखकर ऐसा लग रहा था जैसे वो तीनों वंदना के वहाँ पर आने का इंतजार ही कर रहे थे। जैसे ही वंदना वहाँ पर आती है रजनी उस पर फूटते हुए कहती है। कहां रह गई थी तू? एक तो खुद हमें बुलाती है और उपर से खुद देर से आती है। रजनी कुछ कहती है उससे पहले ही अमोधिता उबासी लेते हुए कहती है। वंदना भापी, कहां रह गई थी आप? आपको पता है मुझे कितनी नीन आ रही है। वो तो आपने बुलाया था इसलिए अपनी नीन तोड़कर आई हूँ और आप उकी सो कर आ रही है। वंदना चिड़ते हुए कहती है, मैं कोई सो नहीं रही थी, वो तो अभी मन्यू दिख गया था तो उससे बचते बचाते आ रही थी, वरना तुम लोग भी जानते हो अगर इतनी रात में उसके हथे चड़ जाती, तो उसे बाल की खाल उतारने में देर नहीं लगती, पता तो पता ही होना चाहिए कि वो कहां गया है, वैसे भी आजकल तेरे दोस्तों को कुछ जादे ही पता चलने लग गया है हम सब के बारे में, कच्छवा समझ जाता है कि वंदना की बात में एक तोट था, कच्छवा वंदना को घूरते हुए कहता है, तुम कहना क्या चाहती हो वंदना भापी सीधे सीधे बोलो यों खुमा फिरा कर बाते मत करो, वंदना गुस्से के साथ कहती है, मैं यही कहना चाहती हूँ कि तुने डाइना को क्यों बताय कि मैं सौधाईन हूँ, जैसे ही वंदना ये बात बोलती है, कच्छवा अमोदिता और रजनी तीनों की पाया इस घर में, कल की आई उस डाइना को कैसे पता चल गई, कच्छवा बरबराते हुए कहता है, मुझे नहीं पता डाइना को ये बात कैसे पता चली, मैं सच कहता हूँ, ये बात मैंने उसे नहीं बताई, मेरी मरी हुई दादी की कसम, रजनी कुछ सोचते हुए कहती है अकर इस कछुए नहीं ये बात उस डाइना को नहीं बताई तो उसे ये बात कैसे पता चली अमूदीता कुछ डरते उबे कहती है वंधना भाबी क्या डाइना को ये भी पताई कि मैं और माँ भी सौदाइन है वंधना जवाब देती है मुझे नहीं पता कि उसे ये بात पता है या नहीं पर इतनापता है वो मेरे बारे में सब जानती है उसे तो ये भी पता है कि मैं पागल नहीं हूँ अमोधिता फिर डरते हुए कहते है वो डाइना सौधाइन वाली बात जाकर दिली फूपा जी को ना बता दे वरना हम गए वंदना अमोधिता की टेंशन को कुछ कम करते हुए कहती है नहीं नहीं अमोधिता दू डर मत वो डायना ये बात किसी को नहीं बताने वाली क्योंकि ये राज रखने के बदले में उसने मुझसे चमगादर की हड़ी ली थी और उसकी आँखों में देखा था मैंने एक सच्चाई थी वो इस राज को राज ही रखेगी कच्वा वंदना को बीच में ही टोकते हुए कहता है क्या कहा? डायना ने इस राज को चुपाने के लिए वंदना भावी तुमसे चमगादर की हड़ी मांगी थी पर क्यों? आखिर वो चमगादर की हड़ी का क्या करने वाली है? वंदना जवाब देती है पता नहीं पर एक और जरूरी बात वो तुम्हें तुझे बता नहीं भूल गई कल रात अभी मन्यू की हालत बहुत खराब हो गई थी उसे देखकर ऐसा लग रहा था जैसे वो अपनी जिंदगी की आखरी सांसे गिन रहा हो मैं तो उसे देखते ही समझ गई थी कि अब उसके उपर जाने का वक्त आ गया है पर पता नहीं डायना ने रात में क्या किया जब अगली सुबा हुई और मैंने अभी मन्यू को देखा तो वो एकदम ठीक ठाक था जैसे उसे कुछ हुआ ही ना हो तूने भी तो अभी मन्यू की बिगड़ती हालत देखी थी ना कच्छवा कुछ सोचते हुए कहता है हाँ देखी थी इसका मतलब अभी मन्यू को ठीक करने वाली डायना है उसीने अभी मन्यू को ठीक किया है पर कैसे वन्दना जट बोल पड़ती है पता नहीं उसने अभी मन्यू को कैसे ठीक किया जब उसने मुझसे चमकादर की हड़ी ली थी तो सीधे अभी मन्यू के कमरे में ही घुसी थी और उसने जट दर्वाजा लगा दिया था उस वक्त अभी मन्यू बेट पर दर्द से तडप रहा था मैं तो रात भर उस दर्वाजे के बाहर ही खड़ी हुई थी और ये देखने की कोशिश कर रही थी कि अंदर क्या हो रहा था पर कुछ देख नहीं पाई बस सुन पाई रजनी तुरंट पूछ पड़ती है फिर क्या सुना तुने वन्ना? क्या बाते चल रही थी दोनों के बीच? वन्ना कुछ शर्माते हुए कहती है बाते नहीं चल रही थी रजनी कुछ और ही चल रहा था दोनों के बीच में दोनों के कराहने की आवाजे आ रही थी अमोधिता मूँ बनाते हुए कहती है क्या कहा बन्ना भाबी? दोनों की कराहने की आवाज आ रही थी पर ये कैसे हो सकता है? दर्द में तो अभी मन्यू था ना तो फिर डाइना क्यों करा रही थी वंदना जवाब देती है वही तो मेरी समझ में नहीं आ रहा कि डाइना क्यों करा रही थी और उसी तरह जिस तरह से कराने की आवाज आ रही थी वो दर्द कुछ और ही दर्द था उन दोनों के कमरे से वैसी ही आवाजे आ रहे थी जैसी नए नवेले दुलहे दुलहन के कमरे के अंदर से आती है जैसे ही वंदना ये बात बोलती है अमोधिता खींखे करके अपने दान दिखाने लग जाती है वंदना अपनी बात पूरी करते हुए कहती है बताओ रात में दर्वाजा बंद कर डाइना ने किया था और सुबह खोला अभी मन्यू ने था पूरी राट डाइना अभी मन्यू के साथ एक कमरे के अंदर थी अब दोनों के बीच में कुछ ना कुछ तो जरूर हुआ होगा ना एक लड़का और लड़की जब एक साथ एक कमरे में रुके हो तो दोनों शान्ती से तो नहीं रह सकते ना कुछ ना कुछ तो जरूर करेंगे वंदना की बाते सुनकर कच्छवा इतना तो जरूर समझ गया था कि डाइना और अभी मन्यू के बीच कल रात कुछ ना कुछ तो जरूर हुआ होगा जिस कारण अभी मन्यू ठीक हो पाय था वो कुछ अंदाजा ही नहीं लगा पा रहा था कि आखिर डाइना ने वंदना से चमगादर की हड़ी क्यो मांगी थी और वो कैसे जानती थी कि वंदना सौधाइन है उसने कैसे अभी मन्यू को रात के रात में ठीक कर दिया था कच्वा इतना समझ गया था कि कुछ न कुछ गरबर तो जरूर थी ये डाइना और अभी मन्यू के बीच कल रात कोई न कोई खिछडी तो जरूर पकी थी जो अभी भी पक रही थी कच्वा तुरंथ फर्ष पर से उठते हुए बड़बडाता है मुझे जाना होगा मैं जा रहा हूँ रजनी हैरानी के साथ कहती है अब तू कहां जा रहा है कच्वा जवाब देता है अभी मन्यू का पीछा करने मुझे पता लगाना होगा कि वो गया कहां है वो और डायना कुछ न कुछ तो जरूर कर रहे मिलकर मुझे उस बारे में पता लगाना ही होगा वंदना कहती है पर तू कैसे अभी मन्यू को ढूंडेगा वो तो अब तक पता नहीं कहां पहुँच गया होगा कच्वा वहाँ से जाते हुए कहता है उसे कैसे ढूंडना है ये मुझ पर छोड़ दो इतना कहकर कच्वा हर बड़ाहट के साथ निकल जाता है वो इतना भहरा जाता है कि वंदना से ये बात पूछना ही भूल जाता है कि उस रात वो कहां पर जा रही थी क्या करने जा रही थी किसे संकेत भेजने जा रही थी जब वो कायर के साथ पंचिम गाउं जा रहा था वो आधी रात में कहां गई थी कच्छवा बहुत कुछ वन्ना से पूछना चाहता था पर वन्दना ने उसके दिमाग में अभिमन्यों और डाइना की बाते इस कदर बैठा दी कि वो बिना कुछ पूछे ही वहां से निकल गया था इस तरफ हविली के कमरे में ही युग अपने पापा के लिए लेटर लिखते लिखते सो गया था पर उसने अभी भी अपने हाथ में वो पैन पकड़ कर रखा हुआ था जिसके अंदर से रेडिंग निकलते जा रही थी युग का सिर टेबल के उपर था और उसका हाथ अपने आप चल रहा था वो पैन सच में जादूई था जैसे उसके अंदर भी कोई शक्ती हो उसके अंदर से निकलती हुई रेडिंग खून की तरह लग रही थी वो पैन अपने आप चलते हुए लिखते जा रहा था रुखने का नाम नहीं ले रहा था दिवार पर लगी घड़ी में जैसे ही रात के दो बचते हैं वो पैन अपने आप चलते हुए रुख जाता है जैसे ही वो पैन रुखता है सोए हुए युक के कानों में उसके पापा के कराहने की आवाज गूंचने लग जाती है मुझे बचाओ युक बेटा, मुझे मुक्ती दिलाओ मुझे बचाओ युक बेटा, इस कैट से रिहाई दिलाओ युग के कानों में बार बार उसके पापा के पुकारने की आवाजें गूंच रही थी जिस कारण उसकी नीन खुल जाती है जैसे युग की नीन खुलती है उसके पापा की याद आने लग जाती है नीन में से उटने के बावजूद भी उसे उसके पापा के पुकारने की आवाज सुनाई दे रही थी उनके तरपने की आवाज सुनाई दे रही थी युग को उसके पापा की आवाज सुनाई देती है मुझे बचाओ युग बेटा, मुझे बचाओ अपने पापा को मुक्ते दिलाओ मुझे बचाओ युग बेटा युग को उसके पापा के साथ ही यामिनी के पुकारने की भी आवाज सुनाई देने लग जाती है मुझे बचाईए युग बाबू मुझे बचाईए अपनी यामिनी को बचाईए यूग को उसके कानों में बार-बार उसके पापा और यामिनी के तडपनी की आवाज सुनाई दे रही थी वो दोनों बार-बार उसे पुकारे जा रहे थे वो आवाजे इतनी तेज हो जाती हैं कि यूग से वो आवाजे सुनी नहीं जा रही थी उसके कानों में वो आवाजे चुबने लग जाती है और वो दोनों हाथों से अपने कान बंद कर लेता है कान बंद करते ही उसे आवाजे सुनाई देनी बंद हो जाती है पर उन आवाजों को सुनकर उसके दिल में वापस से उसके पापा और यामिनी के लिए तडब जाग गई थी यूग मन में सोचने लग जाता है मैं देड नहीं कर सकता भले ही उस काले साय ने मुझे कल रात तक का वक्त दिया था पर उसके पास मेरे पापा और यामिनी के थे पता नहीं यामिनी किस हालत में होगी वो ठीक भी होगी या नहीं मुझे अभी इसी वक्त निकलना होगा अगले ही पल यूग के दिमाग में अभी मन्यू का भी खयाल आता है और वो अभी मन्यू के बारे में सोचते हुए बढ़ बढ़ाता है ये अभी मन्यू पहले से ही मेरे खिलाफ है मुझे नहीं लगता अभी मन्यू इतनी आसानी से मुझे मेरे पापा का शरीर उस काले साई को सौंपने देगा इससे पहले कि वो कुछ करे मुझे रोके मैं आज रात ही रात में ये ताबूत उस काले साई को सौमतूंगा और उस काले साई से अपने पापा और यामिनी को रिहा करवा लूँगा इतना कहकर यूग फूर्ती के साथ कुरसी पर से उठ जाता है वो पैन और लेटर्स जो उसने अपने पापा के लिए रखे थे उसका उन पर ध्यान ही ने जाता है और वो टेबल पर ही रह जाते है वो बात उसके दिमाग से ही निकल जाती है कि उसने अपने पापा के लिए कुछ लिखा था युग फुर्ती के साथ ताबूत के पास जाता है और आकरी बार अपने पापा को देखने लग जाता है अपने पापा को देखते हुए फिर से उसकी आँखे नम हो गई थी उन नम आँखों के साथ ही वो ताबूत को फिर से बंद कर देता है जैसे ही वो ताबूत को बंद करता है उसकी आखों में जो आसू थे वो ज्वाला में बदलने लग जाते हैं युग गुस्से के साथ उस ताबूत को देखने लग जाता है वो जानता था कि रात हो चुकी थी और उसकी शक्तिया जागरित हो गई थी अब उसे वो ताबूत उठाने के लिए अपने किसी दोस्त की जरूरत नहीं थी युग उस ताबूत को एक टक नजर से देखी रहा था कि देखते ही देखते युग के हाथ में जो बवंडर का निशान बना हुआ था उसमें मूफमेंट होने लग जाता है वो उसकी कलाई पर ही घूमने लग जाता है अचानक से वो ताबूत जिस पर युग ने अपनी नजरे टिका कर रखी हुई थी वो भी उपर हवा में उठने लग जाता है वो ताबूत कोई अपने आप उपर नहीं उठ रहा था बल्कि उसके नीचे एक छोटा सा बवंडर था जो दिखने में ठीक वैसा ही था जैसा युग की कलाई पर बवंडर का निशान बना हुआ था उस छोटे से बवंडर ने ताबूत को पूरी तरह हवा में उठा लिया था युग उस ताबूत और बवंडर को एक टक नजर से देखते हुए खुद से बड़बडाता है मैं आ रहा हूँ कालिसाई मैं आ रहा हूँ तेरे पास इतना कहकर युग छोटे से बवंडर की मदद से ताबूत को हवा में ही उड़ाते हुए हवेली से बाहर निकल जाता है और ग्रेवियार्ट कोठी की तरफ जाने लग जाता है इन सदियों से है पुरानी ये है यक्षिनी के कहानी यक्षिनी एक आग है यक्षिनी तेरे ख्वाब है झाल